जय मां डाटकाली भक्तों, आज मैं आपके लिए लिया हूँ एक और धमाकेदार वीडियो। धमाकेदार इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये जो सवाल है ना, शायद मैं भक्ति के मार्ग में जब से आया हूँ, मेरे साथ कई लोग जो जुड़े हैं, उनके ये सवाल मेरे पास आते रहे। अब ये समझ लो मैं कैटेगरी वाइज अगर ये वीडियो बना रहा हूँ तो उसमें से एक छोटी कैटेगरी में ये आता है सवाल कि गुरुजी पूजा करते समय हमें झपकियां बहुत आती हैं। झपकियां मतलब बिल्कुल ऐसे लगता है कि जैसे नींद आ गई। क्या ये शुभ संकेत है या अशुभ संकेत है? क्या हम पूजा से जी चुरा रहे हैं? क्या पूजा हमारा मन तो कर रहा है पर हमें इतनी बोरिंग लगती है कि हमें नींद आ रही है? क्यों होता है ऐसा? कब होता है ऐसा? क्या होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? सब सवालों के जवाब सिर्फ और सिर्फ इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाले हैं। कहीं भटकना नहीं, कुछ देखना नहीं, कुछ सुनना नहीं, क्योंकि आज आपके इन झपकियों का, इस आलसपने का, पूजा के जो समय आपको होता है, उसका उत्तर मैं आपको देने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से। आप लोगों से निवेदन है वीडियो को पूरा सुनिएगा, समझिएगा, और जिनके साथ ये घटना घटित होती है या ऐसा होता है उनको ये वीडियो शेयर जरूर कर देना, ठीक है। अब उससे पहले मैं आपको बताऊं कि पूजा करते समय झपकियां आना या नींद आ रही है तो ये शुभ संकेत है, अशुभ संकेत है, ऐसा क्यों होता है? हमेशा की तरह आप लोगों से निवेदन है मेरा, अगर आप भी मुझसे पर्सनली जुड़ के कोई पर्सनल कंसल्टेशन लेना चाहते हो जिसमें आप किसी संकट, बाधा, परेशानी में फंसे पड़े हो, जगह-जगह जाके थक चुके हो और आपको कोई सॉल्यूशन नहीं मिल रहा है, आपने सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सा कार्य करना है। Officialdevibhagwatishakti, मेरी माँ डाटकाली कृपा से, मेरी गुरु माँ की कृपा से, आप मेरे चैनल का नाम नीचे देख रहे हो, सेम यही नाम मेरा इंस्टाग्राम प्रोफाइल और फेसबुक प्रोफाइल का नाम है। वहाँ मैसेज बॉक्स पे जाके आप मुझे अपॉइंटमेंट लिखिए। अपॉइंटमेंट लिखने के बाद एक चार्ज पे करने के बाद आप टाइम बुक कराइए। उस निर्धारित समय पे इंस्टा कॉल या फेसबुक कॉल के माध्यम से आप मुझसे बात कीजिए, स्वयं मैं आपसे बात करूंगा, आपकी परेशानी को डिस्कस करके उसका समाधान आपको गारंटेड दे दूंगा, ठीक है। अब आ जाते हैं आज के टॉपिक पे। तो जैसा सभी लोगों के सवाल आ रहे थे कि पूजा करते समय झपकियां आना, नींद आना सही होता है, गलत होता है, क्यों होता है, क्या होता है, तो मैं आपको बता दूं, जो पूजा है, पूजा को ईश्वर से जुड़ने का एक तरीका माना गया है। हम सब मानते हैं इस चीज को, और मान्यता के मुताबिक अगर कोई भी शख्स पूजा पाठ करता है तो उसे सांसारिक दुखों से मुक्ति मिलती है। ऐसा ही होता है और ऐसी हमारी मान्यता है। मान्यताओं के मुताबिक भक्त पूजा करके ईश्वर की भक्ति करते हैं और कामना करते हैं कि उन्हें मनचाहा फल मिले। यानी कि जो भी इच्छाएं हमारी हैं, हम पूजा भक्ति में हमेशा ये स्वार्थ रख के पूजा करते हैं कि हमारी ये मनोकामना है, हे प्रभु इस मनोकामना को पूर्ण करो। कई बार ऐसा होता है कि पूजा करते समय किसी व्यक्ति को रोना आ जाता है। ऐसे में कुछ लोग इसे शुभ समझते हैं तो कुछ लोगों को लगता है ऐसा होना एक अशुभ घटना का संकेत है।
चलिए जानते हैं, मैं आपको बताता हूं कि पूजा के दौरान रुलाई आना का क्या मतलब होता है, क्या संकेत होता है। अब सबसे पहली चीज़ ये जान लेते हैं कि पूजा के जो संकेत होते हैं क्या है क्या नहीं है, वो मैं आपको समझा देता हूँ। ईश्वर यानी कि आपके इष्ट देव से लगाव और भक्ति के कारण पूजा करने के दौरान कुछ लोगों को आंसू आते हैं, उबासी आती है, झपकियां आती हैं। वहीं कुछ लोगों को पूजा करते करते झपकियां आने लग जाती हैं। कुछ को आती हैं झपकियां और कुछ को आती हैं छींकें और कुछ को आती हैं जमाइयाँ। ऐसा ही होता है। मैं आशा करता हूँ आप लोग मेरी इस वीडियो से और इस जो मैं बता रहा हूँ इससे सहमत होंगे। लेकिन क्या है पूजा के दौरान इनके संकेत, वो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। जैसे भगवान से लगाव है अगर किसी को बहुत ज़्यादा लगाव हो जाता है, तो मान्यता के मुताबिक अगर किसी भी शख्स को पूजा के दौरान आंसू आ जाते हैं ना, तो ये माना जाता है कि ईश्वर से लगाव के कारण ऐसा होता है। यानी कि भक्तों का जो भगवान के साथ इतना मजबूत रिश्ता है कि वह उन्हें याद करके उनके जो यादों में आंखों में आंसू आने लग जाते हैं। ऐसे में पूजा के दौरान आंसू आना अच्छा संकेत आप मान सकते हो, क्योंकि आपका कनेक्शन बन रहा है। जब आपको लगेगा कि आप पूजा में बैठो, किसी मंदिर में जा रखे हो और अचानक से आपकी आंखों से बस मूर्ति देखी नहीं कि आंसू टपकने लग जाते हैं। आंसू आने का मतलब होता है कि भक्त पूजा के दौरान साफ है और निर्छल है, निर्छल मन से उनकी पूजा कर रहा है, निस्वार्थ भाव से ईश्वर की आराधना कर रहा है और निर्छल मन से आराधना करने वाले भक्तों की मुराद भी जल्दी पूरी होती है। यानी कि उनका डायरेक्ट कनेक्शन उस ईष्ट की तरफ, उस भगवान की तरफ बन रहा है जिस शक्ति का वो पूजन करता है और उनको इतना मानता है। अब ये सब होना शुभ है या अशुभ है, ये मैं आपको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ। देखो, वीडियो ज़्यादा लंबी तो नहीं बना सकता, इसलिए मैं संक्षेप में इस चीज़ का वर्णन कर रहा हूँ कि ताकि आपको इस चीज़ें समझ आ जाए एक्चुअल में प्रैक्टिकली क्या हो रहा है आपके साथ। वहीं अगर पूजा के दौरान जब लोग झपकियां लेने लगते हैं तो ऐसे में ये माना जाता है कि शख्स जो है, यानी कि जो भगत है, जो पूजा भक्ति में लीन हो रखा है, वो पूरे मनोयोग और ध्यान के साथ पूजा कर रहा है। क्योंकि जब भी आप ध्यान में जाते हैं ना, तो आप सांसारिक चीज़ों से मुक्त हो जाते हो, ईश्वर की शरण में चले जाते हो। यानी कि दिमाग जो है पूरी तरह से आपका शांत हो गया, को-, ना कोई चिंता, ना कोई भय, कोई टेंशन नहीं, कुछ नहीं। और ऐसे में ध्यान की मुद्रा में इंसान झपकियां लेने लगता है, वो पूरी तरीके से इस तरीके से डूब जाता है, उसको चीज़ें मतलब मतलब सांसारिक जो चीज़ें चल रही हैं उससे कोई लेना देना नहीं है, वो एक लीन हो चुका है उस भक्ति पे, उस शक्ति के साथ कनेक्ट हो चुका है। तो कई लोग अगर इसको नेगेटिव समझ रहे हैं तो मैं उनको थोड़ा सा सचेत कर दूं कि नेगेटिव मत समझो, ये पॉजिटिविटी है कि कहीं ना कहीं आप उस चीज़ में इतना खो गए हो कि आपको कहीं, और जब वो झपकी आएगी ना, कुछ ना कुछ ऐसे आपको आभास होंगे उस सपने में या उस आपके आज्ञा चक्र में कुछ ऐसी चित्र दिखेंगे जो आपको कनेक्ट करेंगे किसी ना किसी भक्ति मार्ग से, या कोई ना कोई आपके साथ कुछ अच्छा होने वाला है या कुछ खराब होने वाला है, कोई ना कोई ऐसा संकेत, कोई शक्ति आपके आसपास है भी कि नहीं है, आपके साथ है भी कि नहीं है, ऐसे आभास दिलाएगी वो। तो ये कहीं ना कहीं बहुत अच्छा संकेत है जब आप मंत्र जाप करते हो, किसी पाठ में रहते हो और आप अचानक से उसमें लीन हो गए, ठीक है, तो कहीं ना, और फिर अचानक से जाग जाओगे आप। आपको पता है पूजा में बैठे हो या कहीं ना कहीं उस चीज़ में बैठे हो और अचानक से जाग जाओगे। दूसरी चीज़ क्या है, अब इसके अलावा कुछ लोग जो जमाई लेने लग जाते हैं, कुछ लोग छींके मारने लग जाते हैं, ऐसा भी होता है। और ये अगर आप लोगों के साथ हो रहा है प्लीज़ कमेंट में मेंशन ज़रूर कर देना कि मेरे साथ ऐसा होता है, ताकि लोगों को पता चल सके कि भैया ये आप ही आप अकेले <laughs> इंसान नहीं हो, इसमें कई सारे पूजा भगत में जो लोग हैं और इस सनातन धर्म में जो लोग हैं उनके साथ आधे से ज़्यादा के साथ जो भक्ति में लीन है ना, उनके साथ गारंटीड ये चीज़ें होती होंगी। तो ये दोनों इसलिए मतलब मैं बोलूँगा अशुभ माना जाता है क्योंकि इस दौरान मुंह से लार या थूक निकलने की आशंका होती है। ऐसा होने से पूजा की सामग्री झूठी हो सकती है और जूठन सामग्री से भगवान की पूजा कतई नहीं करी जाती। तो जिन लोगों को लगता है कि उनको जमाइयाँ आ रही है, छींकें आ रही है, तो ये अशुभ इसलिए माना जा रहा है कि कहीं ना कहीं आपकी लार जो है वो मुंह में भर जाएगी और आप जब उसको वर्णन करोगे, बोलोगे, तो कहीं ना कहीं वो इधर उधर जाएगी और वो चीज़ खंडित हो जाएगी, वो पूजा खंडित हो जाएगी। दूसरी चीज़ क्या है, इसका एक कारण और हो सकता है। देखो, छींके आना तो नेचुरल है और छींके आ गई पूजा के दौरान तो छींटे पड़ेंगे, तो ये तो थोड़ा सा गंदगी वाला है, नेगेटिविटी वाला है, तो अपने आप में एक अशुभ कहलाएगा ही कहलाएगा। परंतु जब पूजा के दौरान आपको जमाइयाँ आ रही हैं तो जमाइयाँ आना भी एक नेगेटिविटी का सूचक माना गया है। क्यों? क्योंकि जब जमाइयाँ आ रही हैं तो जमाइयाँ हमेशा आपको तब आती है जब आप किसी चीज़ से बोर हो जाते हो, किसी चीज़ से मतलब मन भर गया आपका। पढ़ाई करने के लिए बोलो तो हमेशा देखना बच्चे जमाई लेंगे, है ना, जब उनका मन नहीं कर रहा होगा। तो क्यों होता है? क्योंकि वो उसकी इच्छा ही नहीं है, उनसे ज़बरदस्ती ये कार्य कराया जा रहा है। उसी तरीके से पूजा भक्ति में भी जमाइयाँ आना एक तरीके की आपकी इच्छा को जागृत करता है, यानी कि आपकी इच्छा शक्ति इतनी कम है कि आपकी इच्छा बस दो मिनट की पूजा की, पाँच मिनट की पूजा की, उससे ज़्यादा आप नहीं कर सकते। उसके बाद आप जमाइयाँ पे जमाइयाँ, दे जमाइयाँ, दे जमाइयाँ, दे जमाइयाँ, आपको जमाइयाँ ही आती रहेंगी। तो ये आपने जो है अपने को महसूस करवाना है कि भैया हमें इंटरेस्टेड हैं हम पूजा में, हम ऐसे नहीं है, भगवान को भी विश्वास दिलाओ भाई। तो जमाइयाँ आना एक नेगेटिविटी का सूचक है, नकारात्मक शक्ति का सूचक है। या फिर दूसरा कारण ये भी हो सकता है कि आपके आसपास नेगेटिविटी है, नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव है जिसके कारण आपका पूजा भक्ति में मन नहीं लग रहा है। तो अपने घर को देखो, अपने मंदिर की व्यवस्था देखो, कुछ खंडित ना हो चीज़ मंदिर में, कुछ गंदगी जाले ना हो उस कमरे में जहां आप पूजा में बैठे हो, दिशाएं अपनी देख के बैठो कि दिशा आपका मुख आपका सही दिशा में है भी कि नहीं है, और साथ ही साथ जो वहाँ पर चीज़ें हैं वो साफ़ सुथरी हैं कि नहीं है, एकदम सिंक्रोनाइज ढंग से रखी है, व्यवस्थित ढंग से रखी है कि नहीं रखी है। तो सब सब चीज़ें आसपास की अगर क्लियर होंगी और साफ़ सुथरी होंगी ना, आप देखना आपको नेगेटिविटी कम इफेक्ट करेगी, उस जगह पे नेगेटिविटी नहीं बैठेगी। दूसरा, एक गंगा जल का छिड़काव आप चारों दिशाओं में करा करो जब भी पूजा प्रारंभ करो। उसके बाद विघ्नहर्ता गणपति बप्पा जी का ध्यान करके पूजा को प्रारंभ करो। देखो आपकी पूजा में कोई विघ्न नहीं आएगा, बोरिंग नहीं लगेगा और नकारात्मक प्रभाव भी नहीं लगेगा। बाकी इससे ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप पर्सनल मेरे से कंसल्टेशन लीजिए। और अगर आपको भी मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर देना, कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखना और दरबार से बने रहे। सभी भक्तों को जय माता दी, जय माँ डाटकाली, जय गुरु माँ।